नूंह का एकमात्र गांधी पार्क अपनी बदहाली पर आँसू बहा रहा है। नूंह शहर के लोगों के लिए जिला प्रशासन ने गांधी पार्क बनवाया था, लेकिन देखरेख नहीं होने की वजह से गांधी पार्क अब अपनी बदहाली पर आँसू बहा रहा है। शहर के लोग सुबह सुबह घूमने के लिए इधर उधर ना जाएँ, इसीलिए गांधी पार्क बनवाया गया था, लेकिन नगर परिषद द्वारा देखरेख नहीं होने की वजह से पार्क अब अपनी बदहाली पर आँसू बहा रहा है। पार्क में लगी गांधी की प्रतिमा के पत्थर को भी कुछ शरारती तत्वों ने तोड़ दिया है। इसके अलावा सुरक्षा के लिए पार्क के चारों तरफ लोहे की ग्रिल लगाई गई ताकि कोई आवारा पशु पार्क में न घुस सके, लेकिन कुछ शरारती तत्व व नशेड़ी लोगों ने उन लोहे की ग्रिलों को भी चुरा लिया है। पार्क में लगी हुई लाइट सौ पीस बनकर रह गई है। वहीं पार्क के बीचों बीच एक फव्वारा भी लगाया गया था, लेकिन अब फव्वारा सिर्फ देखने को ही रह गया है, न तो उसमें पानी है और न ही चलाने वाली मोटर है। सुबह सुबह पार्क में घूमने आने वाले लोगों का कहना है कि शहर के लोगों के लिए यह पार्क बनाई गई थी, लेकिन अब पार्क न रहकर ये सिर्फ एक कूड़ा घर बनकर रह गया है। पार्क के चारों तरफ सुरक्षा के लिए लोहे की ग्रिल लगाई गई थी, लेकिन कुछ शरारती तत्वों ने उन उन्हें चुरा लिया है। सबसे बड़ी बात यह है कि नगर परिषद द्वारा पार्क में चौकीदार की कोई व्यवस्था नहीं होने की वजह से इस पार्क को इतना नुकसान पहुंचाया गया है। लोगों ने जिला प्रशासन से मांग की है कि पार्क को दोबारा से लोगों के लिए घूमने लायक बनाया जाए, ताकि सुबह सुबह लोग तरोताज़ा हवा में घूम सकें।
ऐसा है जी, इस पार्क की ये एकमात्र पार्क है, इसके प्रति सरकार का रवैया बहुत उदासीन है। यहाँ ना कोई चौकीदार है, सारे दिन जो है इसमें लावारिस पशु घूमते हैं, लोग ग्रिल जो है जब चौकीदार नहीं है तो ग्रिल वगैरह उखाड़ के ले गए लोग। बहुत बहुत बार जो है म्यूनसिपल कमेटी के नोटिस में ये बात लाई गई है कि इसके लिए एक तो परमानेंट चौकीदार हो और दूसरा इसका पूरी तरह से इसकी रिपेयर हो, पार्क की इसको फिलअप करके इसमें दोबारा से ग्रिल लगाई जाए, अच्छा गेट लगाया जाए, परमानेंट चौकीदार हो, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। बार बार आश्वासन देते हैं कि बजट बन रहा है, लेकिन आज तक कोई उसका रिजल्ट नहीं है।
सर हम सुबह सुबह घूमने जाते हैं पर इसके हालात ऐसे हैं कि घूम नहीं पाते। सर यहाँ इतनी गंदगी होती है, ना इसमें कोई चौकीदार है, ना कोई गार्ड है और लोगों ने इसके ग्रिल वगैरह ये सब उखाड़ दिए और लोग तो उखाड़ेंगे सर, रात को चोर चक्के आते हैं, यहाँ दारू पीते हैं, वो तो सब करेंगे। जब सरकार कोई अपनी तरफ से कोई कार्रवाई नहीं करेगी तो लोग तो उसका फ़ायदा उठाएँगे सर। इसमें एक चौकीदार हो, इसकी अच्छी तरह से कार्रवाई हो, साफ़ सफ़ाई हो। हमारे नूंह डिस्ट्रिक्ट में सिर्फ़ एक पार्क है और इसका भी कोई हम फ़ायदा नहीं ले, नहीं ले सकते तो हम क्या कर सकते हैं सर? उसमें हम सरकार से, डीसी साहब से और प्रशासन से यही गुजारिश करते हैं, इसका चौकीदार हो, इसका थोड़ा साफ़ सफ़ाई के लिए ख्याल रखा जाए। बस हमारी तो यही है।